प्रिय विद्यार्थियों, मैं Dr. Deepak Salvi, सहायक आचार्य चित्रकला विभाग, राजकीय महाविद्यालय Sagwara. हम पहले के ई व्याख्यानों से आगे के ई व्याख्यानों को जोड़ते हुए, इससे पहले के ई व्याख्यान में मैंने मौर्यकालीन कला के बारे में कुछ बात करी थी, पूर्व मौर्यकालीन कला के बारे में कुछ बात की थी, सम्राट अशोक के बारे में कुछ बात की थी। अब हम आगे बढ़ते हैं पिछले ई कड़ी से, ई व्याख्यान श्रृंखला से, e-lecture से हम बढ़ते हुए आगे शुंग सातवाहन काल की कला के बारे में बात कर रहे हैं, जो इस प्रकार है। मौर्य काल में सम्राट अशोक ने बौद्ध स्तूपों के निर्माण की जो परंपरा डाली वह शुंग सातवाहन काल में और अधिक विकसित हुई। मौर्य वंश का अंत कर पुष्यमित्र शुंग पुष्यमित्र शुंग ने लगभग एक सौ अठासी ईसा पूर्व में एक नवीन राजवंश शुंग वंश की स्थापना की। इस युग में बौद्ध, जैन तथा ब्राह्मण तीनों धर्मों से संबंधित कलाकृतियों की रचना हुई। स्तूप निर्माण के साथ साथ मंदिरों व गुफाओं की गुफाओं में नवीन कलाकृतियों की रचना हुई। शुंग राजाओं ने बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु स्तूप व गुहाओं का निर्माण किया, जिसके उदाहरण हमें विश्व प्रसिद्ध स्तूपों सांची और भरहुत में दिखाई देता है। प्रसिद्ध कला विद्वान रमानाथ मिश्र का कथन है कि मौर्य युग के बाद कला का शास्त्रीय युग, क्लासिकल पीरियड आरंभ होता है। तो इसमें प्रिय विद्यार्थी, इसमें बात करते हैं SANCHI STUP संख्या ए। सांची मध्य प्रदेश के विदिशा से करीब 9 किलोमीटर दूर रायसेन जिले में स्थित है। अपने विश्व प्रसिद्ध बौद्ध स्मारकों एवं पुरातात्विक सामग्री के कारण सांची आज भी कला इतिहासकारों का प्रिय विषय बना हुआ है। सम्राट अशोक द्वारा निर्मित स्तूपों में से सांची भी एक स्तूप है। सन 1881 में मेजर कोल ने इस स्थान के महत्व को समझा और तीन वर्षों तक निरंतर इसका उत्खनन एवं संरक्षण कर गिरे हुए पश्चिम व दक्षिणी तोरणों और भूवेदिका तथा स्तूप तीन के तोरणों को यथास्थान प्रतिष्ठित करवाया। इसके बाद के कार्य सर जॉन मार्शल ने अपने निर्देशन में पूर्ण करवाया। प्रिय विद्यार्थियों, ऐसा माना जाता है कि मौर्य शासक अशोक ने सम्राट की बुद्ध की सम्राट अशोक सम्राट ने बुद्ध की अस्थियों पर बनाए आठ प्रारंभिक स्तूपों में से आठ सात स्तूपों को खुदवाया था।
और उस, उनमें रखे सामग्रियों, धातुओं आदि को निकालकर अनेकों स्तूपों में रखवाया, जिसमें से सांची एक है। मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद इस स्थान को कुछ आघात पहुँचा, लेकिन शीघ्र ही इस, इस, इसकी स्थिति को काबू में ले लिया गया। इसके बाद सातवाहन राजाओं के समय सांची के तोरणों तोरण द्वारों को अलंकृत किया गया, लेकिन कुषाण साम्राज्य में इसका निर्माण वापस शिथिल पड़ गया और गुप्त गुप्त वंश में इसने वापस गति पकड़ी। सांची के स्तूप की संरचना। सांची के स्तूप इस सांची के इस स्तूप की मूल संरचना सम्राट अशोक के समय ही निर्धारित हो गई थी और इस स्तूप के पास अशोक का स्तंभ भी अवस्थित था, जिसमें कई परिवर्तन होते गए। वर्तमान में छत्र को छोड़कर गुंबद की ऊंचाई लगभग चौपन फीट है और गोल आधार का व्यास लगभग 120 फीट है। इस गुंबद के चारों ओर सोलह फीट का चबूतरा है, जो प्रदक्षिणा पथ के रूप में काम आता है। नौ फीट ऊँचे अष्टकोणीय स्तंभों को एक दूसरे में, एक दूसरे को बांटने के लिए दो फीट ऊँचा उष्णीय है। इन स्तंभों के मध्य तीन पॉइंट वन फाइव, तीन पॉइंट एक पाँच इंच के अंतराल में दो दो फीट चौड़ी सूचियाँ लगी है। अलंकृत तोरणों की ऊंचाई चौंतीस फीट है, जैसा कि आप चित्रों में देख रहे हैं। तोरणों की रचना। सांची के इस स्तूप के सभी तोरण द्वारों का निर्माण ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में हुआ है। सबसे पहले दक्षिणी तोरण का निर्माण हुआ। इसके पश्चात क्रमशः दक्ष, उत्तरी, पूर्वी और पश्चिमी दिशा के तोरणों का निर्माण हुआ। यह तोरण चौपहल खंभों से बने चौबीस फीट ऊँचे हैं। इन पर थोड़ी सी कमानीदार ऊपर की ओर तनी हुई तीन सूचियाँ हैं, जैसा कि आप चित्रों में देख रहे हैं। इसके बीच छोटे छोटे तीन स्तंभ हैं जो इन्हें साधने का काम करते हैं। स्तंभों पर वर्गाकार पत्थर के टुकड़ों पर ये सूचियाँ रखी हुई है, जो दोनों तरफ़ से बाहर की ओर निकली हुई है। सूचियों के बाहर की ओर हाथियों हाथियों की मूर्तियाँ उत्कीर्ण हैं, जो मानो ऊपर की मूर्तियों को सहारा दे रही है। सबसे नीचे की सूची व स्तंभ के बीच की दूरी को भरने के लिए नीचे दोनों और द्वारपाल यक्ष बने हुए हैं। खंभों के शिखरों पर पीठ से पीठ मिलाए शेर, हाथी तथा वामन है, जिनके केवल आगे का भाग बनाया गया है। इन आकृतियों के ऊपर स्त्रियों की सुंदर तथा शोभनीय आकृतियाँ हैं, जो सबसे नीचे वाली सूची को दोनों हाथों से संभाले हुए हैं। इन खंभों व सूचियों को विभिन्न जातक कथाओं तथा बौद्ध जीवन के घटनाओं से अलंकृत किया गया है।
अब आगे जो बात करते हैं उस सांची की कला के बारे में बात करते हैं। सांची के इन तोरणों तथा सूचियों के दृश्य चित्रों एवं अलंकरण को निम्न भागों में बांटा जा सकता है। जातक कथाओं के दृश्य। इन तोरण द्वारों द्वारा जातक कथाओं के दृश्य गौतम बुद्ध के पूर्व जन्मों से संबंधित है, का अंकन है। प्रमुख प्रमुख कथाओं में कथाओं में छदंत जातक, वेसांदर जातक, महाकपि जातक, साम जातक तथा अलम्बुस जातक है। गौतम बुद्ध के जीवन दृश्य। इसके अतिरिक्त इन पर गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित दृश्यों का अंकन है, जिसमें विभिन्न स्थानों पर भगवान बुद्ध के द्वारा दिखाई गई आश्चर्यजनक घटनाओं को शिलांकित किया गया है, जैसे आकाश विचरण, पानी पर चलने वाली बात, उन्मुक्त हाथी को वश में करने वाली, वश में करने वाली आदि घटनाएं। शाल भंजिकाओं का आकर्षक मूर्ति शिल्प। बडेरे से निकलती शाल भंजिकाएं इन द्वारों की प्रमुख विशेषता है। मानो ये सूचियों का सूचियों को सहारा दे रही है। इनकी विभिन्न भाव भंगिमाओं में वृक्ष की डाल को स्पर्श करती, अलसाई वृक्ष का अवगुंठन करती आदि प्रमुख है। पशु पक्षियों एवं वनस्पतियों का अंकन। इसके अतिरिक्त इन द्वारों के शिल्पांकित विषयों में विभिन्न काल्पनिक पशुओं, प्रतीकों एवं अलंकरण प्रमुख है। पशु पक्षियों एवं वनस्पतियों का निरूपण स्वाभाविक एवं काल्पनिक दोनों रूपों में हुआ है। स्तंभों के शीर्ष पर पशुओं की पृष्ठ संलग्न चतुराकृतियां हैं। पेड़ पौधों में आम, शाल, कमल, श्रीवृक्ष, वृक्ष, पुष्पित लताएं आदि हैं। इसके पास ही कुछ दूरी पर स्तूप संख्या दो स्थित है। यह स्तूप एक छोटे चबूतरे पर बना हुआ है। ऐसा माना जाता है कि इसके भीतर कुछ बौद्ध आचार्यों एवं धर्म प्रचारकों के अस्थि अवशेष हैं। यहाँ कोई तोरण द्वार नहीं है, केवल अंडभाग एवं वेदिका ही शेष है। इन वैदिक स्तंभों, वेदिका स्तंभों पर बुद्ध के प्रतीकों, प्रतीक चिन्हों का सुंदर चित्रण है। इसी के निकट स्तूप संख्या तीन का निर्माण ईसा पूर्व द्वितीय शती में हुआ है। यह वास्तु विन्यास में स्तूप एक से छोटा है। इस स्तूप का व्यास 15 मीटर एवं ऊंचाई 8.23 मीटर है। इसमें केवल एक ही तोरण द्वार है। इस स्तूप में जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम को भगवान बुद्ध के प्रिय शिष्य सारिपुत्र और महामोग्गल्यायन की मंजूषाएं मिली है। इन स्तूपों के अतिरिक्त सांची में गोल आकार के छोटे बड़े स्तूप भी दिखाई देते हैं।
जो बौद्ध आचार्य एवं शिष्यों के माने जाते हैं। स्तूप संख्या एक के सामने ही चैत्यालय है। यहाँ भिक्षुओं को शिक्षा दी जाती थी। वर्तमान समय में स्तंभ ही द्रष्टव्य है, जिसका ऊपरी भाग नष्ट हो गया है। इसी प्रांगण में मंदिर संख्या सत्रह छोटी पीठिका पर स्थित है। यह मंदिर गुप्त कला का उत्कृष्ट उदाहरण उदाहरणों में से एक है। इसका ऊपरी भाग समतल है एवं मुख्य मंडल चार स्तंभों पर टिका हुआ है। इस स्थान से एक अशोक स्तंभ भी प्राप्त हुआ है, जिसका शीर्ष भाग जो हंसमाला से अलंकृत है, सांची संग्रहालय में सुरक्षित है। इस स्तंभ का निचला भाग स्तूप संख्या एक के दक्षिण द्वार के समीप स्थित है। इसकी संपूर्ण ऊंचाई बयालीस फीट थी। कला की दृष्टि से यह अत्यंत सुंदर है। सांची पर खुदाई कर बनाए हुए विषयों की शैली ऐसी है कि इन्हें मूर्ति की अपेक्षा पत्थर पर उभारे गए चित्र कहना अत्यधिक उपयुक्त होगा। सांची की आकृतियाँ काफ़ी गहरी खोदी गई है, जिनसे वे छाया की अंधेरी पृष्ठभूमि में तैरती हुई प्रतीत होती है। सांची की कलाकृतियाँ भारतीय शिल्प के सर्वाधिक भाव प्रवण तथा सजीव उदाहरणों में से है। सांची के यह पूरा अवशेष भारतीय स्थापत्य और मूर्तिकला की सर्वश्रेष्ठ कृतियाँ हैं। यह कृतियाँ आज से लगभग 2000 वर्षों की गौरवमयी दृष्टांतों को संजोए हुए हैं। सांची में जीवन के सभी पक्षों का अंकन हमें देखने को मिलता है। प्रकृति और मानव जीवन का समन्वय हम सांची की कला में मूर्तिवत पाते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये सांची के बारे में हमने बात की, सांची की कला के बारे में बात की। तो आपको इन ई व्याख्यानों को अच्छे तरीके से सुनना चाहिए, समझना चाहिए। आपके पास जो भी सुविधा है उसके आधार पर इनको आपको आप लिख सकते हैं, समझ सकते हैं। आज के e-lecture में हमने सांची के स्तूप के बारे में बात की। सांची की स्तूप संख्या एक के क्षेत्रफल और ये कहाँ स्थित है सांची, विदिशा से करीब नौ किलोमीटर दूर रायसेन जिले में ये स्थित है, इसके बारे में बात की। और ये क्या क्या इनको कौन सा कौन सी इनके स्थापत्य को का कौन सा भाग किनके शासन में बना, कैसे बना, इसके बारे में हमने बात की। और स्तूप की रचना कैसे हुई, 120 फीट इसका व्यास है, और नौ फीट के आसपास इनके ऊँचे अष्टकोणीय स्तंभ हैं। सूचियों के बारे में बात की, तोरणों के बारे में बात की, तोरणों की रचना के बारे में बात की कि तोरण कैसे उनका निर्माण किया गया, इसके बारे में बात की। जातक कथाएँ जो पहले भी मैंने बताई थी, जातक कथाएँ वे कथाएँ हैं जो बुद्ध के जन्म से पहले जो भी घटित हुआ वो किसी भी रूप में रहे, जैसे हाथी के रूप में रहे, हंस के रूप में रहे, और विभिन्न प्रकार के इन्होंने जीवन में योनि अलग अलग योनियों से ये योनियों में रहे। मनुष्य योनि में आने के बाद जातक कथाएँ नहीं, बुद्ध के जन्म से संबंधित कथाएँ हैं, इसके बारे में हमने बात की और इनकी कथाओं का वर्णन हमें देखने को मिला। इसके साथ साथ पशु पक्षियों और वनस्पतियों के अंकन के बारे में बात की। मंदिर संख्या सत्रह बहुत महत्वपूर्ण है, जो गुप्त काल का उदाहरण है, उसके बारे में बात की, इसकी अवस्थिति के बारे में बात की। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये आपको मैं कोशिश ये भी करता हूँ कि आपको इसके डिस्क्रिप्शन के साथ में आपको इनके फोटोग्राफ भी मैं बताऊँ आपको। तो ये आपको इन ई व्याख्यानों को समझना चाहिए, इन ई व्याख्यानों को लिख लेना चाहिए। और ये चूँकि ये मूर्तिकला का पार्ट है, अभी तक आप चित्रकला में ही पढ़ते रहे थे, अब इन ई व्याख्यानों में आपको मूर्तिकला के भाग से रूबरू होना है। और कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आती है तो आप निस्संदेह निसंकोच मुझसे बात करें, मुझसे संपर्क करें। तो आपकी कोई जिज्ञासा होगी इस विषय से संबंधित या पढ़ाई से संबंधित कोई बात, तो मैं आप कोशिश करूँगा कि आपको समझ में आ जाए, पाठ्यक्रमानुसार भी समझ में आ जाए और ऐसा समझ में आए कि आप इनको भारतीय चित्रकला और मूर्तिकला के इतिहास को जीवन भर आप इसको स्मरण रहे, आपको याद रहे। और मैं वापस आपको कहना चाहूँगा कि आप अपनी स्केचिंग फाइल को कंप्लीट कर लें। सौ से डेढ़ सौ की स्केचेस बनाने हैं। लाइव स्टडी आपको सिर से लेकर पाँव तक आपको स्केचिंग बनानी है। मैंने जो आपको e-lecture बताए उनको आप फॉलो करें, उनको देखें, बार-बार देखें और आपको पूरी फाइल सबमिशन फाइल को बनाना है, सबमिट करना है। असाइनमेंट भी आप ज़रूर बना के रखें, क्योंकि विद्यार्थियों समय बहुत कम है आपके पास, इसलिए आप इन पे फोकस करें और कोई समस्या हो तो मुझसे बात करते। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में धन्यवाद।